दोस्तों 2014 आईपेल में शांदर परफॉर्मस के बाद दिनेश कार्थी को T20 वर्ल्ड कप में सेलेट की जाने की बात लगातर की जा रही है इस विशे पर युवरा सिंग ने भी रियक्ट किया है युवरा सिंग का कहना है कि दिनेश कार्थिक अच्छी बैटिंग कर रहे है लेकिन लास्ट टेम 2022 के T20 वर्ल्ड कप में जब उनको सेलेट किया था तब उनका परफॉर्मस अच्छा रही था और बाद में रिशेफ पंत को उनकी जगा मौका दिया गया आगे उनने कहा कि अगर कार्थिक आपकी प्लेइंग 11 में नहीं है तो आपको टीम में नहीं चुला जाना चाहिए उनके अलावा रिशेफ पंत और संजू सेमसंग भी शांदर फॉर्म में है और दोनों यंग प्लेयर भी है उनका टीम में सिर्फ होना लॉंग टर्म में फायदा करेगा दोस्तों क्या ये स्ट्रिटमेंट दे के युवरा सिंग ने दिरिश खारती के सेलेक्शन की बहस खत्म कर दी है कमेंट बॉक्स पर बताओ